हेलो फ्रेंड्स, देखो जैसे ही ये हमने डिवाइड कर लिया था फ़र्स्ट पार्ट में, मैंने बताया था कि ये ट्रायंगल पोर्शन है, इसको हम इस तरह से स्ट्रेट कैसे करेंगे इसको हम देखते हैं। स्ट्रेट करने के लिए सबसे पहले मैंने ये ये खुला हुआ है तो बार बार वो हो रहा है तो मैं इसको सबसे पहले इसी वाले पार्ट को बनाती हूँ। इसको बनाने के लिए ये ऊन तो यहाँ पे ज्वाइंट है ही है। ये जो है एक बार सीधी जो मैं बनाऊँगी अब, एक बार सीधी तरफ़ से बनेगा और एक बार उल्टी तरफ़ से बनेगा। ये जो सेंटर की चोटी है, पहले यहाँ से बुनते हुए हमें यहाँ तक आना, लेकिन नॉर्मल जैसे सीधा बुनते वैसे नहीं। कैसे बुनना है चलिए हम देखते हैं। ये हम राइट साइड में हैं और ये मैं नौ नंबर की सिलाई से बुन रही हूँ, लेकिन मैं गलती से दस नंबर की ले आई हूँ। अब बाद में ये वाली नौ ही है तो नौ से हम बनाएँगे। आपका ऊन जैसा हो, आपका हाथ टाइट और ढीला जैसा चलता हो, उस हिसाब से बनाइए। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले हमें सारे फंदे नहीं बनाने हैं, सिर्फ़ दो फंदे सीधे बुनने हैं, क्योंकि हम सीधी तरफ़ से बना रहे हैं। दो फंदे हमने सीधे बना लिए, फिर हम यहीं से ऐसे टर्न हो जाएँगे और इन्हीं दो फंदों को हम उल्टा बना लेंगे, एक और एक ये दो, ठीक। फिर हम यहीं से टर्न होंगे। ये बाँ के फंदों को मैंने बस क्लियर हो जाए थोड़ा, इसलिए मैंने उस पे उतार दिया है सलाई धागे पे अलग से। फिर ये जो पहले दो फंदे हमने बुने थे, एक और एक ये दो, दो सीधा बुन लिया, और फिर से हम इन दो फंदों को लेंगे जो पहले से बुने नहीं है। कहने का मतलब ये है हर बार सीधी सिलाई में दो दो फंदे हम ऐड करेंगे और इसी तरह से बुनते हुए हम यहाँ सेंटर वाली जाली तक आएँगे। इस जाली जो चोटी है सेंटर वाली, उसके पहले वाले फंदे तक आएँगे। तो देखो ये दो फंदे इस बार हमने सीधी तरफ़ से ऐड किए, अब हम यहीं से टर्न हो जाएँगे और अब हमारे पास हो गए एक, दो, तीन और एक ये चार, चार फंदे हो गए। फिर हम टर्न होंगे, पहला फंदा उतार लिया, एक, दो, तीन, ये चार, चार फंदे बुन लिए और इस बार फिर से हम इन दो फंदों को ऐड करेंगे। तो अब हमारे पास छह फंदे हो गए। फिर इस तरफ़ से टर्न होंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। फिर हम सीधी की तरफ़ आएँगे। ये छः फंदे हम नॉर्मल सीधे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। अब सीधी तरफ़ है हम तो दो फंदे फिर से हम ऐड कर लेंगे नए। इसी तरह से हर बार हम, कहने का मतलब ये है, हर बार सीधी तरफ़ से दो दो फंदे ऐड करते जाएँगे, उल्टी तरफ़ उन्हें पूरा उल्टा बनेंगे, फिर सीधी तरफ़ आएँगे, फिर दो फंदे ऐड करेंगे और इसी तरह से हम चोटी वाले फंदे से, ये जो सेंटर की चोटी दिख रही है, ये वाली, ये इससे पहले वाली जो जाली है, यहाँ तक हम इसी तरह से आएँगे। हर सीधी तरफ़ से दो दो फंदे ऐड करते जाएँगे। ये देखिए, जैसे जो वो ट्रायंगल वाले पोर्शन को हम सीधा कर रहे थे, हर बार दो दो फंदे सीधी तरफ़ से लेते हुए मैंने आपसे बताया था कि चोटी वाले फंदे से पहले तक हमें बुन लेना है। तो ये इस तरह से ट्रायंगल वाला जो है वो शॉर्ट रो में हमने बनाया, तो इस तरह से ये अब स्ट्रेट आ गया। अब यहाँ पे देखिए लास्ट फंदा बचा है, तो ज़रूरी नहीं है कि हर बार आपके पास दो ही दो फंदे बनाने हैं, लेकिन अंत में हो सकता है कि आपके पास एक फंदा भी सीधा बचे, तो आप इसे एक फंदे को सीधा बिन लेंगे और चोटी वाले फंदे को छोड़ देंगे, फिर पूरा उल्टा बिन लेंगे और फिर चोट, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। एक फंदे को बुन के हम उल्टी तरफ़ गए, फिर सीधी तरफ़ आ गए। अब यहाँ पे हमारा चोटी वाला फंदा है, इसको हम बुनेंगे नहीं, एज it is ऐसे उतार देंगे और यहाँ पे हम ऊन कट कर देंगे। अब हमें ये जो चोटी के इस तरफ़ वाला पोर्शन अलग बिनना है, चोटी के इस तरफ़ वाला पोर्शन हमें अलग बिनते हुए इस ट्रायंगल पीस को हमें इस तरह से स्ट्रेट करना है, मतलब सीधा। अभी तो ये ऐसे था ना, अब हम इसको जो फ्लैट करेंगे इस तरह से, तभी तो हम नीचे अपना स्ट्रेट स्वेटर का फ्रंट ओपन पल्ला बनाएँगे। अब हमें हमेशा ये ध्यान रखना है कि हमें जब भी ये दो दो फंदे वाला शुरू करना है, ये इस साइड से शुरू करना है, सेंटर से नहीं शुरू करना। तो अब हमने ये वाला इधर से शुरू किया था, हम बीच तक आ गए। अब दूसरा वाला हम इधर से शुरू करेंगे और हम यहाँ तक आएँगे। इसीलिए मैं आपसे पहले मैंने बताया था कि एक तरफ ये राइट साइड से शुरू होगा, एक तरफ से ये फ्रंट साइड, उल्टी तरफ से, मतलब बैक साइड से शुरू होगा। तो हम यहाँ से एक सिलाई लगा लेंगे और जैसे इधर हम दो दो फंदे सीधे बिन रहे थे, वैसे इधर हमें हर बार दो दो फंदे उल्टे बिनते हुए दो, हर उल्टी, जब हम उल्टी साइड में आएँगे तो दो फंदे पहले बिनेंगे, फिर हम दो सीधे बिन लेंगे, फिर उल्टी तरफ आएँगे तो दो और बिन लेंगे तो चार हो जाएँगे। उधर जैसा जैसा हमने सीधी तरफ किया था उसी तरह इस, इस साइड में हर बार दो दो फंदे हम उल्टी साइड से ऐड करते जाएँगे और सीधी सिलाई नॉर्मल बनेंगे। और इस तरह से हम इस चोटी वाले फंदे तक आ जाएँगे। और जब चोटी वाले फंदे तक हम आ जाएँगे तो इसको भी साथ में बिनते हुए ये पूरी सिलाई एक साथ बिन के और हम अपनी एक पे स्ट्रेट हो जाएगा तो हम सारे फंदे एक पे कर लेंगे। और हमें जितनी लेंथ, लंबाई जितनी अपने फ्रंट और मतलब गले से लेके नीचे तक की करनी होगी, जितना लंबा SWEATER बच्चे के हिसाब से रखना होगा उतना लंबा हम उसके बाद बना लेंगे। फिर लास्ट में हम तीन अंगूर दो, जितना भी हमें डेढ़ इंच दो इंच जितना भी बॉर्डर बनाना होगा उतना हम बॉर्डर बना के और पल्ले को बंद कर देंगे। इसी तरह से फ्रंट अलग बनेगा, ये स्लीव के फंदे इस अलग बनेंगे, दोनों स्लीव अलग-अलग बनेंगी और बैक, ये बैक साइड था वो फ्रंट साइड, चारों पल्ले अलग-अलग बनेंगे, लेकिन उसको हमें स्ट्रेट इसी तरह से करना होगा जैसे हमने इस पोर्शन, एक राइट साइड से होगा एक रॉन्ग साइड से होगा। तो पहले हम इतना बना लेते हैं और सेम मेथड अप्लाई करते हुए रॉन्ग साइड से हम ये वाला पोर्शन भी बना के फिर आपको दिखाती हूँ। ये देखिए इस तरह से ये हमारा पार्ट कंप्लीट हो गया और नीचे मैंने ये बॉर्डर बना दिया, ये तीन उंगल का बॉर्डर, आप जितना चौड़ा चाहें उतना चौड़ा बना दें। और इसकी टोटल लंबाई जो मैंने रखी है यहाँ पे गले से लेके, आपकी जो लंबाई हो वो, लेकिन मैंने यहाँ पे रखी है गले से लेके नीचे बॉर्डर तक, ये देखिए साढ़े सत्रह इंच, ठीक है। और जो जहाँ से हमने ये ट्रायंगल वाले स्ट्रेट किया था उस जगह से अगर हम नापें तो यहाँ तक ये साढ़े ग्यारह इंच है, ये देखिए साढ़े ग्यारह इंच। तो ठीक है, उस वाले पार्ट में मैंने सीधी तरफ से कैसे पार्ट को सीधा करते हैं ये मैंने दिखा दिया था, उल्टी तरफ से मैंने नहीं दिखाया था, तो मैंने सोचा इस पार्ट में आपको दिखा दूं कि देखिए ये वाला दूसरा वाला जो फ्रंट है बैक है, जिसे जो भी आप सपोज करें, उसको मैंने इसी तरह हर बार दो दो फंदे ऐड करते हुए ये जो ट्रायंगल था उसे मैंने स्ट्रेट कर लिया और इस तरह हो गया। अब दूसरी तरफ हमने, मैंने बताया था ना कि एक तरफ सीधी तरफ से होगा, एक तरफ उल्टी तरफ से, तो उल्टी तरफ से कैसे होगा, ये मैंने बीच वाली चोटी वाला फंदा नहीं बुना है, उसको ऐसे ले लिया है और ये फंदे को इस डायरेक्शन में सिलाई मैंने डाल ली। और जब भी हम वो दो का एक करेंगे वो हम इस साइड से करेंगे, सेंटर से नहीं करेंगे, सेंटर की तरफ हमें आना है, ठीक है। तो अब हम ये जैसा नौ नंबर की सिलाई से मैं ये बना रही हूँ, तो हम आगे इसको शुरू करते हैं। इसको शुरू करने के लिए मैंने आपको जैसे सीधी तरफ से था वैसे ही उल्टी तरफ से भी रहेगा। ये उल्टी तरफ हम हैं, यहाँ पे हमने नया ऊन जोड़ लिया और एक फंदा उल्टा और ये दूसरा फंदा, ये फर्स्ट रो है इसलिए फंदे थोड़ा टेढ़े हो जाते हैं, तो आप इसको सीधा कर लीजिएगा। अब यहाँ पे इसे नॉट बांध के ऊन को पक्का कर देंगे कि जिससे फंदे बड़े ना हो जाएं, मतलब ज्वाइन कर देना है नए ऊन को। और ये दो फंदे जैसे हम सीधी तरफ बुन रहे थे वैसे दो फंदे हमने उल्टे बुन लिए और यहीं से अपनी सिलाई को टर्न कर लेंगे और इन्हीं दो फंदों को हम सीधा बना लेंगे। एक और एक ये दो। इस बार उल्टी तरफ़ से दो दो फंदे हर सिलाई में ऐड होंगे। बस यही दिखाना चाहते, बाकी मेथड तो बिल्कुल वही है। ये देखिए, ये पहले वाले दो फंदे तो हमने उल्टे, पहला फंदा बिना बुने उतार लिया एज स्टिच के लिए, दूसरा उल्टा बिन लिया, और इस बार फिर से ये दो फंदे हम एक और एक ये दो दो फंदे हमने ऐड कर लिए। फिर सिलाई यहीं से पलट लेंगे और ये चार हो गए। तो एक, दो, तीन, चार, फिर उल्टी तरफ़ आएँगे। पहला फंदा उतार लिया, दो, तीन, चार, ये पाँच और एक ये छः। दो दो फंदे हर बार उल्टी तरफ़ लेते जाएँगे और सीधी सिलाई नॉर्मल सीधे बुनते जाएँगे और इस ट्रायंगल पार्ट को हम स्ट्रेट कर लेंगे। इसी तरह से हमारे बैक और फ्रंट बन के तैयार हो जाएगा और सेम यही प्रोसेस हमें अपनी स्लीव जो ये हमने ऊन पे उतार दिया है, ऊन इस पे भी हमें सेम फॉलो करना है। चोटी के इधर वाला एक बार में बनेगा, चोटी के इधर वाला दूसरे बार में बनेगा। बस इसमें ये ध्यान रखना है आपके फंदे जितने ज़्यादा कम हो उसी तरह से हर चौथी सिलाई पे एक इस तरफ़ और एक इस तरफ़ स्लीव का शेप देने के लिए एक एक फंदे हमें घटाने पड़ेंगे। और जित शेप प्रॉपर जैसे स्लीव का दिया जाता है, बाह में जैसे शेप दिया जाता है, तो शुरू में चौथ अगर फंदे ज़्यादा हैं तो शुरू में चार सिलाई पे कर लीजिए, फिर छः सिलाई पे कर लीजिए और लास्ट में बॉर्डर पे जितने फंदे रखने हो उतने फंदे तक आप इसको कर लीजिए। ज़्यादा बच रहे हैं तो एंड में जो बॉर्डर आएगा उसी पे आप एक पहली सिलाई पे चार पांच फंदे आप घटा लीजिएगा। मतलब दोनों तरफ साइडों में फंदे घटाते हुए स्लीव का शेप देना है। मैं अभी तक सोच रही हूँ इसके स्लीव पे फोर्टी या फोर्टी फाइव फंदे रखूँगी, रख के देख लूँगी। तो इसी तरह से आप अपना स्लीव, बैक और फ्रंट बना के तैयार करिए। ये पोर्शन एक पल्ला मेरा तैयार हो गया, नीचे बॉर्डर बना दीजिए। मैंने सोचा आपके साथ ये भी शेयर कर लूँ जिससे कि कोई चीज़ छूट ना जाए। तो ये आपने इसके पहले वाले पार्ट पे बहुत सारा प्यार दिया, तो प्लीज़ ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए। तो मेरा भी मन करता है बनाने का और आपके साथ शेयर करने का। I hope आप समझेंगे और इसको बनाइए, और कोई प्रॉब्लम हो तो पूछिएगा, मैं, मैं कोशिश करूँगी मैं सॉल्व कर पाऊँ। तब तक आप इसको बना के तैयार कीजिए इतना पार्ट। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।